बिहार में रैली करेंगे खुद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जो इस वक्त की जानकारी बिल रही है उसके मुताविक बिहार में 20 रैली कर सकते हैं पीम मोदी अलाकि पिछली बार 30 से जादा रैली की थी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने बिहार के विदान सवा चु प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी आपको बता दे कि 28 अक्टूबर को बिहार में पहले दौर का चुनाव होना है हाई प्रदानर्द प्रदान चुनाव में लालु पर्दानर्द पर्दानमंत्र चुनाव नहीं कर पाएंगे लालू यादव को भले ही अभी जेल से रहाईडा मिली हो लेकिन एक मामले में जमानत मिलने से आरजेडी के कारेकरताओं में जरूर जोश है बिहार चुनाओं से पहले लालू की जमानत मिलने की कैसे खुशी मना रहे हैं आरजेडी के कारेकरता बता रहे हैं रावली देवी के आवाज से हमारे समभादाता रजणी से हाँ बिहार में चुनाओं की गहमा गहमी के बीच लालू परसाद यादो और उनके परिवार के लिए एक राहत की खबर और राहत की खबर ये कि राची से नैले ने लालू परशाद यादो को चायबासा ट्रेजरी केस में जमानत दे दिया है जी हाँ चायबासा ट्रेजरी केस में उन्हें जमानत मिली है सजा की आधी अधी लालू यादो पूरी कर चुके थे और यही कारण है कि उन्हें जमानत दी गई है इस वक्त जो परिवार के सजसे हैं वो घर के अंदर मौजुद है करता है चाहिए वो राबरी देवी हों तेजस्मी आधो हो चेश परताप हो तह देश परताप हो सभी लोग अंदर है और घर के बाहर कारेकरताओं के अंदर खुशी का महले आप देखिए कारेकरता खुश है कि लालु यादों को एक मामले में बेल मिली है लालु यादों जेल से तो बाहर नहीं आएंगे मगर एक मामले में उनको बेल मिला है उसको लेकर इतनी खुश है सब्सक्राइब सब्सक्राइब के नहीं हिंदुस्तान के सब यह करता लालु यह लालु यादो के घर के बाहर का मूड जहां पर लोग इस बात से खुश है कि उन्हें एक मामले में डूमका ट्रेजरी मामले में अभी भी उने बेल नहीं मिला है उसमें सजा की अधी अधी पूरी नहीं यहां एक महीने बास उसमें सुनेवाई होनी है और उसके बाद यह फैसला होगा कि लालु आदो जैल से बाहर आंगे की नहीं लेकिन कारेकरताम क्षुशीं इस बात की है कि उन्हें एक मामले में बेल अगर मिल गया तो हो सकते हैं उससा धार पर दूसरे मामले में बिल हो जाए अभी नहीं तो एक महीने बाद लालुयाद और जिल से बाहर आएंगे इसी आस में कारे करता हैं इसी आस में परिवार के लोग हैं अगर एक जो बुरी बात है वो यह कि इस दौरान विहार का चुनाव खतम हो जा झाल झाल